So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank Nifty के ऊपर और Nifty के ऊपर नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे। तो अभी कल तो छुट्टी है, परसों मार्केट ओपन होगा जहां पे एक्सपायरी है। तो मैंने पहले ही बता दिया था कि कोई भी पोजीशन कैरी मत कीजिएगा, क्योंकि अभी एक दिन का गैप करके सीधा मार्केट एक्सपायरी के दिन ओपन होगा। तो अभी एक्सपायरी के लिए Bank Nifty का और Nifty का क्या मूवमेंट रह सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड करती हूँ, यहाँ तक कि स्टॉक्स के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे और एजुकेशनल पर्पस के ऊपर भी मैं वीडियोस अपलोड कर देती हूँ। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने मुझे अभी तक मेरे पब्लिक Telegram Channel के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। पब्लिक Telegram Channel की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ आपको बहुत सारी अपडेट्स मिलेंगी, न्यूज़ मिलेंगी, एजुकेशनल गाइडेंस मिलेगा, साथ में आपको इम्पोर्टेंट कॉल्स भी मिलते हैं। मैं आज मैंने दो कॉल्स दिए थे और दोनों के दोनों प्रॉफिटेबल हुए हैं। और यहाँ से इस वीक के अंदर अभी मैं कॉल्स नहीं दूंगी क्योंकि सिर्फ THURSDAY और फ्राइडे है। THURSDAY को मोस्टली मैं कॉल्स नहीं देती हूँ एक्सपायरी के दिन, और फ्राइडे को इस टाइम मैं नहीं दूंगी। अगर आपको कॉल्स चाहिए, अगर आपको लर्निंग के साथ साथ अर्निंग भी करना है तो आप मेरा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस सिर्फ अभी 3500 है पर मंथ। और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ 26 जनवरी 2002 तक, सॉरी 2022 तक ही वैलिड रहेगी। तो जो भी लोग ज्वाइन करना चाहते हैं जल्दी से पेमेंट कीजिएगा। पेमेंट हो जाने के बाद आपको करना बस ये है कि आपको यहाँ पे दिए गए नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है पेमेंट का स्क्रीनशॉट, बस, और आपको यहाँ पे और कुछ भी नहीं करना है। पेमेंट के लिए आप इस यूपीआई आईडी पर या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। और अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक्सपायरी के दिन ट्रेडिंग करना चाहते हो तो भी एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। तो यहाँ पे अगर आप एक्सपायरी के दिन ज्वाइन करना चाहते हो तो पर एक्सपायरी के लिए आपको इतना प्रीमियम पे करना होगा, वही क्यूआर कोड पे या फिर आप इस यूपीआई आईडी पे पेमेंट कर सकते हो। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। कुछ भी डाउट रहेगा, कुछ भी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो भी आप मुझे उस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर सकते हो, मैं आपको गाइडेंस दे दूंगी। तो आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। अभी स्टार्ट करते हैं Bank Nifty का एनालिसिस। तो Nifty बैंक की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो Nifty बैंक आज बंद हुआ है 37,706 के पास, ना ही 37,000 के ऊपर, तो 37,500 के ऊपर Nifty बैंक आज बंद हुआ है। और Nifty बैंक ने हमें अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन से रिवर्सल दिखाया है। आज मैंने आपको कल के वीडियो में कहा था कि 36,947 के पास क्लोजिंग आई है, यानी कि 37,000 के नीचे। और अगर यहाँ से Nifty बैंक अगर रिकवरी दिखाएगा तो 36,500 और 36,000 के जोन से ही दिखाएगा। अदरवाइज ये जोन ब्रेक करके जो इम्पोर्टेंट जोन मैंने आपको बताया था Nifty बैंक के लिए, ये यहाँ तक Nifty बैंक फिर हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, Nifty बैंक ने प्रीवियस लो जो था वो ब्रेक ही नहीं किया और आज 36,415 से हमें जो रिकवरी मिली, मिली है वो सीधा Nifty बैंक को 37,780 के तरफ लेके गई। और फिर यहाँ से हमें एक रेजिस्टेंस फेस होता हुआ दिखाई दिया, लेकिन Nifty बैंक ने 700 के ऊपर की क्लोजिंग दी है। तो एक long bullish candle Nifty bank ने डेली चार्ट के ऊपर फॉर्म की है और कल के गिरावट को, कल और परसों के गिरावट को पूरा हाइड करती हुई ये कैंडल है। और यहाँ से Nifty बैंक हमें 38,000 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। मैंने आपसे क्या कहा था कि देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस है, इस कैंडल के समय मैंने क्या कहा था कि अगर यहाँ से Nifty बैंक फिर से रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो एक बढ़िया सपोर्ट ढूंढेगा और फिर वहां पे सपोर्ट लेकर Nifty बैंक इस लेवल को ब्रेक करने के लिए ट्राई करेगा। और जब तक Nifty बैंक 36,000 से नीचे नहीं फिसलता है, इस कैंडल के समय मैंने कहा था जब तक 36,000 के नीचे नहीं फिसलता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, तब तक शॉर्ट टर्म के लिए Nifty बैंक का ट्रेंड जो है वो चेंज हो गया है या फिर निगेटिव हो गया है, ये हम लोग नहीं कह सकते। अगर 36,000 ब्रेक होता है तो ही इस जोन में Nifty बैंक हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। जब तक इसके ऊपर है बुलिश व्यू कायम रहेगा।
ये बात भी मैंने आपको बताई थी। तो आज 36,000 के लेवल से 36,000 और 36,500 के सपोर्ट जोन से Nifty बैंक ने हमें एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई है। तो ये रिकवरी 38,000 तक तो जानी चाहिए। अगर 38,000 के पास आता है मार्केट तो यहाँ से एक गिरावट मिलने के चांसेस है, लेकिन डाउन साइड के लिए 37,000 का फिर इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा Nifty बैंक के लिए। वही ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें Nifty बैंक का तो कॉल साइड में सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें दिख रहा है वो किस लेवल के ऊपर दिख रहा है? 38,000 के ऊपर हमें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, लेकिन 38,000 के ऊपर हमें कॉन्ट्रैक्ट्स की एग्जिट भी दिख रही है। 34,000 कॉन्ट्रैक्ट्स की एग्जिट हुई है। वही ऊपर के साइड में भी देखिए, ऊपर के साइड में भी हमें कॉन्ट्रैक्ट्स की एग्जिट दिख रही है। पुट साइड में देखें तो पुट साइड में हमें अच्छे खासे ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप होते हुए दिख रहे हैं। पुट राइटिंग की बात करें तो सबसे ज्यादा पुट राइटिंग हुई है 37,000 के ऊपर और हाईएस्ट जो ओपन इंटरेस्ट है वो 36,000 के ऊपर बना हुआ है, जिस वजह से Nifty बैंक हमें 36,000 को अच्छा खासा रिस्पेक्ट करता हुआ दिखाई दिया है। और यहाँ से 36,000 एक क्रूशियल और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। जब तक ये लेवल के ऊपर मार्केट है तब तक बुलिश व्यू कायम रहेगा। शॉर्ट टर्म के लिए Nifty बैंक हमें बुलिश ही दिखाई दे सकता है, ये आप बात समझ लो। तो अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर Nifty बैंक के। तो आज का हाई था 37,788 के पास और क्लोजिंग मिली है 37,706 के पास। तो अभी यहाँ से इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के क्या लेवल्स होंगे तो देखिए, फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा यहाँ से 37,650 का लेवल। अगर Nifty बैंक इस लेवल से नीचे ओपन होता है या फिर इस लेवल को तोड़कर इसके नीचे सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से Nifty बैंक हमें 37,480 एंड 37,350 के अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर 350 के पास गिरावट नहीं रुकती है तो 37,080 का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा Nifty बैंक के लिए। अपसाइड के लिए अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो 37,810 का फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से। अगर ये रेजिस्टेंस के ऊपर की ओपनिंग हो जाती है या फिर Nifty बैंक 850, 900 के ऊपर ओपन होता है तो यहाँ से 38,100 के जोन में Nifty बैंक के लिए एक रेजिस्टेंस फेस हो सकता है और यहाँ पे आपको केयरफुल रहना होगा।
अगर Nifty बैंक 38,000 और 38,100 के रेंज में 15 से 20 मिनट के लिए सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से रिकवरी होगी और अच्छी खासी रिकवरी होगी 38,280 एंड 38,350 के अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस में Nifty बैंक हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty बैंक के लिए। आप अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल्स जो है वो मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। अभी बात करते हैं Nifty के लिए। तो Nifty की क्लोजिंग कहाँ पे मिली है? 17,277 के पास Nifty आज बंद हुआ है और Nifty ने भी बढ़िया रिकवरी दिखाई हुई है। Nifty के अंदर भी बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट आज हुआ है। तो आज की जो ओपनिंग थी वो 17,000 के पास थी, वहां से Nifty हमें 16,836 के तरफ गिरता हुआ दिखाई दिया था, लेकिन डेज लो से अच्छी खासी रिकवरी करते हुए Nifty अभी पहुंच चुका है 17,250 के ऊपर। आज का जो हाई था वो 17,309 का था, यानी कि 16,800 के सपोर्ट से हमें एक अच्छी रिकवरी जो है वो देखने को मिली है। ये देखिए, पिछले टाइम भी यहाँ पे Nifty ने हमें एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई थी, कहाँ तक? 18,350 तक। और अभी यहाँ पे Nifty हमें बहुत ही बढ़िया तेजी से ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपको थोड़ा कॉशियस रहना होगा क्योंकि अगर Nifty यहाँ से 17,350 के ऊपर जाता है और इसके ऊपर की क्लोजिंग मिलती है तो ही रिकवरी पॉसिबल है, तो ही Nifty हमें इस लेवल के ऊपर जाता हुआ फिर से दिखाई दे सकता है। तो Nifty के लिए थोड़ा मुझे डाउटफुल लग रहा है, लेकिन अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 17,350 के ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हो जाता है तो यहाँ से 18,000 के तरफ Nifty हमें फिर से एक बारी बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे Nifty के लिए 17,220 का लेवल। अगर ये ब्रेक होता है तो यहाँ से Nifty हमें 17,150 एंड 1750 के तरफ गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 17,350 का लेवल। अगर ये रेजिस्टेंस पार होता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 17,410 का लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty और bank Nifty के लिए। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.